आंवला हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। आंवला को हमें रोज़ ज़रूर अपने खाने में शामिल करना चाहिए। तो आज हम amla ki Khatti meethi chatni लेकर आए हैं। इसे बनाना शुरू करते हैं। नमस्ते, ANUPLATA'S KITCHEN में आपका स्वागत है। तो यहाँ पर अढ़ाई सौ ग्राम आंवला लिए हैं। इसे अच्छी तरह से धो लिए हैं। ध्यान रखें कि हमें फ्रेश आंवला ही लेना है। तो गैस पर हम एक बर्तन में पानी गर्म होने के लिए रख देंगे। दो गिलास पानी डालें इसमें। इसके ऊपर एक जाली वाला बर्तन रख देंगे और इसी में सारा आंवला को डाल देंगे। पानी के भाप से ये आंवला बॉयल हो जाएगा। फिर 10 मिनट बाद हम ढक्कन हटाकर इसे एक चाकू से दबाकर चेक कर लेंगे कि ये अच्छे से बॉयल हुआ है कि नहीं। अच्छे से बॉयल हो चुका है। आंवला में क्रैक आ चुका है, यानी कि आंवला अच्छे से बॉयल हो चुका है। अब इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब आंवला ठंडा हो जाएगा तो इसे हम छुड़ाकर दाना अलग कर देंगे। इस तरह से हम सारे आंवला को अलग कर लिए और दाना हटा दिए हैं। तो गैस जलाकर उस पर एक पैन रखेंगे, उसमें हम एक चम्मच घी डालेंगे। घी गर्म होने पर थोड़ा सा उसमें सौंफ डालेंगे, थोड़ा सा जीरा और थोड़ा सा काला जीरा डालेंगे। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाकर भून लेंगे। एक सूखी लाल मिर्च भी डाल देंगे। इसे भून लेंगे थोड़ी देर। अब सारे आंवला को इसमें डाल देंगे। इसे भी अच्छी तरह से चलाते हुए भूनेंगे आंवला को।
इसका कलर अच्छे से चेंज होने तक हम इसे भून लेंगे। आंवला हल्का हल्का गोल्डन कलर का दिखने लगा है। अब इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा नमक डालेंगे। हम यहाँ पर सादा नमक डाले हैं, आप चाहे तो इसमें काला नमक भी डाल सकते हैं। सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाते हुए भून लेंगे। एक कटोरी से कम हम इसमें चीनी डालेंगे। इसे भी अच्छी तरह से मिलाते हुए भूनेंगे। आप चीनी की जगह यहाँ पर गुड़ भी डाल सकते हैं। चीनी जले नहीं, इसके लिए हम थोड़ा सा इसमें पानी डाल देंगे। बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है। मीडियम आंच पर इसे थोड़ी देर भून लेंगे। दो मिनट भूनने के बाद हम इसे ढक देंगे और गैस की फ्लेम को कम कर देंगे। दो मिनट बाद ढक्कन हटाकर इसे फिर से मिलाएँगे। फिर से हम इसे ढक देंगे एक मिनट के लिए। एक मिनट बाद ढक्कन हटाकर इसे हम फिर से चलाएँगे। आंवला को हम स्पैचुला से ही थोड़ा थोड़ा दबा देंगे ताकि वो अच्छी तरह से मिल जाए। स्पैचुला से अच्छी तरह से मैश नहीं हो रहा था, इसलिए हम तड़का पेन ले लिए हैं। आप इसकी जगह पोटैटो मैशर भी ले सकते हैं। इसे बहुत ज़्यादा मैश नहीं करना है थोड़ा थोड़ा मैश कर देना है। अब एक बार इसे फिर से अच्छी तरह चलाकर मिला देंगे। amla ki khatti meethi chatni बनकर तैयार है। गैस को ऑफ़ कर देंगे और इसे उतार लेंगे गैस पर से। अब हम इसे एक सर्विंग बाउल में निकाल लेंगे। तो amla chatni तो आप बहुत बार बनाए होंगे, एक बार इस तरीके से भी बनाकर देखिए, आप सभी को बहुत पसंद आएगी। जो लोग आंवला खाना पसंद नहीं करते हैं, वो भी इस चटनी को खाना बहुत पसंद करेंगे। आप इस चटनी को पूरी, पराठा, रोटी किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। यह चटनी बच्चे बड़े सभी को पसंद आएगी। तो आप इस चटनी को बनाकर ज़रूर ट्राई करें और इस वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.